जय माता दी दोस्तों, world best magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, सावन का महीना भगवान शिव जी को समर्पित है। भोलेनाथ को ये महीना बेहद प्रिय है। ऐसा कहा जाता है कि सावन माह में पूरी श्रद्धा के साथ भगवान शिव की आराधना की जाए तो वह शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं और आपके सारे कष्टों के निवारण करते हैं। पूरे सावन महीने में शिव जी का जलाभिषेक करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। भगवान शिव बेलपत्र, सफ़ेद फूल, धतूरा, गंगा जल, गन्ने का रस, भांग और भस्म आदि चीज़ें चढ़ाने से शीघ्र प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक खास उपाय के बारे में, जिसे आप सावन के सोमवार के दिन करेंगे तो भोलेनाथ आपकी मुंह मांगी मुराद अवश्य पूरी करेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, शास्त्रों के अनुसार सावन में शिव जी को एक बेलपत्र चढ़ाने से तीन जन्मों के पापों का नाश होता है। इसीलिए सावन के सोमवार के दिन आप शिवलिंग पर इस खास तरीके से बेलपत्र को जरूर चढ़ाएं। यदि आप ऐसा करते हैं तो भोलेनाथ आपकी मुंह मांगी मुराद अवश्य ही पूरी करेंगे। दोस्तों, सबसे पहले आप एक दिन पहले बेलपत्र ले आएं, क्योंकि सोमवार के दिन बेलपत्र नहीं तोड़े जाते हैं, इसलिए आप एक दिन पहले बेलपत्र अपने घर ले आएं और उसमें से 21 बेलपत्र निकाल लें। ध्यान रखें कि एक भी बेलपत्र कटा फटा नहीं होना चाहिए। फिर उसके बाद आप सोमवार के दिन शिव मंदिर जाएं और सबसे पहले शिवलिंग का जलाभिषेक करें। शिव जी को गंगा जल, दूध, दही, शहद, घी, शक्कर आदि चढ़ाएं। इसके बाद सफ़ेद फूल और चंदन से तिलक लगाएं। इसके बाद जो 21 बेलपत्र हैं उसके ऊपर चंदन से ओम नमः शिवाय लिखकर शिवलिंग पर एक एक करके चढ़ा दें और बेलपत्र को चढ़ाते समय आप ओम नमः शिवाय मंत्र का उच्चारण करते रहें। इस तरह से आप शिवलिंग की पूरी श्रद्धा के साथ विधिवत पूजा अर्चना करें, घी का दीपक जलाएं और शिव जी की आरती करें। इसके बाद आपकी जो भी मनोकामना है उसको आप शिव जी से अवश्य बोलें। यदि आप ऐसा करते हैं तो भोलेनाथ आपसे शीघ्र प्रसन्न होंगे और आपकी जो भी इच्छा है उसे वह शीघ्र पूरी भी करेंगे और आपके जीवन को खुशियों से भर देंगे। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।